हेलो क्लास, वेलकम है आप सभी का। जैसा कि आज हमारा टॉपिक है क्लासिसिज्म और इसके आज हम 40 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वाइज देखने वाले हैं इनके सारे क्वेश्चंस को, क्योंकि अगर हम पॉइंट्स क्लियर कर लेंगे तो एमसीक्यूज ईजीली हम कर पाएँगे कैच। इसका हम मीनिंग देखेंगे और जो भी इसका कंटेंट है, क्वेश्चन कैसे बनते हैं वो बिल्कुल हम अच्छे से देखेंगे इन 40 पॉइंट्स में। तो ये जैसे कि ये आपके सामने लिखा है writers who follow Roman and Greek. अब इसकी जो बात करें क्लासिसिज्म की, ठीक है, तो क्या है ये क्लासिसिज्म कि ये वो चीज़ है जो हम लिटरेचर देखते हैं, क्या जो लिखा गया है वो जिन्होंने लिखा है ना वो फॉलो करते हैं रोमन राइटर्स को एंड ग्रीक राइटर्स को, ठीक है। अब क्या लिखा है, writers who follow Roman and who follow Greek, clear है, ठीक है। जिन्होंने रोमन जो वर्क लिखा गया उनको फॉलो किया, जिन्होंने ग्रीक राइटर्स को जो थे उनको फॉलो किया। ये इन्होंने कंटेंट लिखे, ठीक है, इन राइटर्स ने, और इन्होंने इनको फॉलो किया, और जब इन्होंने फॉलो किया तो वो कहलाया क्लासिसिज्म, क्योंकि इन्होंने इतना लिखा था ना जो वर्क, ठीक है। अब इसका नाम क्लासिसिज्म ऐसे पढ़ा कि जैसे कि क्या एक हम कहते हैं कि क्या एक चीज़ को जब हम उसकी तारीफ़ करते हैं तो कहते हैं कि अब वाह व्हाट अ क्लास, एक क्लास है इसमें एक। और जैसे हम लोग कहते हैं क्लासिकल म्यूज़िक, तो वो क्या कहते हैं शास्त्रीय, क्लासिकल लैंग्वेज कितनी है इंडिया की, इस तरह से ये वर्ड है क्लासिसिज्म, एक परफेक्टनेस जिसमें हमको मिलेगी, प्राचीन जैसे जिसको हम समझ सकते हैं। तो अब ये जो नए राइटर्स आए और इन्होंने इनको फॉलो किया, इनके राइटर्स को इमिटेट किया अपने वर्क्स में, दैट इज़ उसको फिर क्लासिसिज्म कहलाया। अब क्वेश्चन कैसे बनते हैं, वो ऐसे बनते हैं कि जिन्होंने फॉलो किया उनका वर्क और जिनको फॉलो किया, तो वो रोमन में कौन-कौन से हैं, ग्रीक में कौन-कौन से हैं, है ना, और उनके वर्क। तो जैसे कि हमारे हो जाते हैं होरेक हैं, लॉन्जाइनस हैं, रोमन में आ जाते हैं, ठीक है, और ग्रीक में आपके यूरिपाइड्स, सोफोकल्स, एस्किलस, ये सब। अब और जिन्होंने फॉलो किया तो पहले स्टार्टिंग से सबसे पहले इनको फॉलो किसने किया, फ्रेंच ने किया, और अगर इंग्लिश लिटरेचर में किया तो किसने किया, ऐसे हमारे स्टूडेंट्स क्वेश्चंस बनते हैं। तो बस हम वही पॉइंट्स में देखेंगे। आई होप कि क्लासिसिज्म का मीनिंग बहुत सिंपल है। रोमन ग्रीक को जिन्होंने, जिन राइटर्स ने इन रोमन ग्रीक के राइटर्स के वर्क को अपनाया अपने वर्क में, उनको फॉलो किया, उनकी चीज़ों को, वो हमारे कहलाए क्लासिक, क्लासिसिज्म के तहत वो राइटर, और यही जो कंटेंट है यही सब जब हुआ तो वो क्लासिसिज्म कहलाया। स्पेशली जब इंग्लिश में हुआ, in English language, in English literature, not French and Italian, तो वो नियो क्लासिसिज्म कहलाया। अब यहाँ से आप ये भी समझ लें, ठीक है। अब पॉइंट हम शुरू करेंगे फ्रेंच और इंग्लिश राइटर्स जिन्होंने फॉलो किया, ओके, जैसे इसमें मीनिंग भी आएँगे और आपके जिन्होंने फॉलो किया वो, जिनको फॉलो किया, लास्ट में हम टेन टेन सारे राइटर्स देखेंगे बहुत अच्छे से। So the literary classicism refers to a style of writing that consciously emulated the forms and themes of classical antiquity.
ठीक है। एंटिक्विटी मीन्स वो जो एक एंटीक जो वर्ड होता है ना, एंटीक, उससे ये वर्ड बना है। तो ये वो स्टाइल होता है, क्लासिसिज्म राइटिंग का वो स्टाइल होता है जो कॉन्शियसली एमुलेट करते हैं फॉर्म्स एंड थीम्स को, कौन से, जिसमें क्लासिकल एंटीक एंटिक्विटी होती है, and which was developed during the eras of Renaissance and Enlightenment and continue to shape literature into twenty century. अब ये जो क्लासिसिज्म है, लिटरेरी क्लासिसिज्म, हम इसको क्लासिसिज्म तो कहेंगे और डिफाइन करना है तो लिटरेरी क्लासिसिज्म कहेंगे, बिकॉज ये जो क्लासिसिज्म को फॉलो किया गया, नॉट ओनली राइटर्स ने रोमन ग्रीक के रचनाओं को फॉलो किया, इवन उस समय के जो, जो पेंटर्स थे, ठीक है, उनको बाद में जो पेंटर्स ने फॉलो किया, आर्ट में भी फॉलो किया गया, म्यूज़िक में भी इन द सेम वे, तो वही चीज़ है। तो इसलिए हम इसको और अच्छे से समझने के लिए लिटरेरी क्लासिसिज्म कहते हैं। अब लिटरेरी क्लासिसिज्म जब फॉलो किया गया, जब रेनाइसा के टाइम एंड एनलाइटनमेंट जो एक एज है, एज ऑफ रीज़न जिसको कहते हैं, एटीन सेंचुरी के टाइम की, सेवनटीन टू एटीन सेंचुरी के टाइम की, इस टाइम जब क्लासिसिज्म को अपनाया गया तो वो लिटरेरी क्लासिसिज्म हमारा तब उसको कहते थे। एंड और जब ये कंटिन्यू रहा to shape literature into twenty century, twenty century तक हमारे जो लिटरेचर है उसको शेप दिया इसने, अच्छे अच्छे कंटेंट आए हमारे लिटरेचर में, उसको और समृद्ध बनाया। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट नंबर टू है, what is classicism in literature. So in this sense the great authors of Greek Roman period, specially their poets and playwrights. उस समय के जो ऑथर थे ग्रीक रोमन के, उनके जो पोइट्स प्ले राइट थे, वर इमिटेटेड अबव ऑल, उनको इमिटेटेड किया गया इन सबको, ठीक है, इनकी नकल की गई इनके कामों की। The authors of literary classicism followed its aesthetic principles and critical percepts. जो हमारे ऑथर्स थे लिटरेरी क्लासिसिज्म के, जो इनको फॉलो करते थे रोमन ग्रीक राइटर्स को, इनको पोइट प्ले राइट्स को, तो उन्होंने इनके एस्थेटिक प्रिंसिपल को, इनके एस्थेटिक वैल्यूज़ को, क्रिटिकल जो इनके परसेप्ट थे, इनके परसेप्शंस को, इनके दृष्टिकोण को, इनके विचारों को, ऐसा नहीं कि उन्होंने जो लिखा उसको नकल कर लिया as it is publish, no, उसमें से उन्होंने इनकी सोच को कैच किया, वो इन्होंने अपने वर्क में फील करवाया और उसको लिखा, ठीक है, ये चीज़ है। Number point number three, the principles of style embodied in the literature, art और architecture of ancient Greek and Rome. तो जो प्रिंसिपल्स थे, जो सिद्धांत थे स्टाइल के, ठीक है, कहाँ लिटरेचर के, कला में, आर्किटेक्चर के, ग्रीक और ग्रीस एंड रोम के जो थे उनको एम्बॉडी किया गया उनके प्रिंसिपल्स को, लिटरेचर में नहीं, आर्ट और आर्किटेक्चर में भी उस समय के। एनी आर्किटेक्चर, अब जैसे कि आ रहा है, ठीक है, हम क्लासिसिज्म देख रहे हैं, लिटरेरी क्लासिसिज्म, पर ये पॉइंट भी बन जाते हैं कि अब एनी आर्किटेक्चर, पेंटिंग और sculpture produced during the middle age और later which was inspired by the art of ancient Greece and ancient Rome is an example of classicism.
ठीक है, मिडिल एज में या बाद के एज में जो आर्किटेक्चर या पेंटर जिन्होंने किया उनसे इंस्पायर होके, तो उनका जो वर्क था, उनकी जो कलात्मक जो उनके कला थी वो भी क्लासिसिज्म का एग्जाम्पल के तहत आ जाती है। For the purpose of western literature this means, for the purpose of western literature this means, अगर वेस्टर्न लिटरेचर में देखें तो क्या Greek and Roman drama, poetic forms like epic and literary theory as expounded in Aristotle's poetic. ठीक है, अब जो हमारे अरिस्टोटल है, अरस्तु है, उनका ये जो वर्क है पोएटिक्स में, अरस्तु ने जो भी चीज़ें बताई अपने जो क्रिटिसिज्म से रिलेटेड डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स उसमें उन्होंने बताए और जब वो फॉलो किए गए तो ठीक है, वेस्टर्न लिटरेचर में इसका क्या मीन है, वेस्टर्न लिटरेचर में इसका क्या मीन है कि ग्रीक एंड जो रोमन ड्रामा जो पोएटिक फॉर्म थी जैसे कि एपिक एंड लिटरेरी थ्योरी, ये सब एक्सपाउंड की गई थी अरस्तु के पोएटिक्स में, उनका यूज़ हुआ था इन वर्क में, ठीक है, वेस्टर्न में। And the influence of classicism was strong in France. अब जैसे कि बात आएगी, अब हमने क्लासिसिज्म देख लिया और किस किस तरह से क्या इमिटेट किया गया, वर्क इमिटेट किए गए, उनके पर्सपेक्टिव को इमिटेट किया गया, दैट इज़ ओके, मीनिंग हो गया कि हाँ भाई रोम रोमन एंड ग्रीक को फॉलो करते हैं जो राइटर्स, उन्होंने जो कंटेंट लिखा, जिस टाइम लिखा, वो सब क्लासिसिज्म में आ जाता है। स्टार्टिंग हो रही है हमारी फ्रांस से। So the influence of classicism was strong in France in the seventeenth and eighteenth century, but its influence was also felt very strongly in England at that time. ठीक है, स्ट्रॉन्ग तो था फ्रांस में, क्योंकि हम फ्रेंच राइटर्स के नेम अभी यहाँ देखेंगे, Pierre Corneille, Jean Racine, Jean Moliere, ठीक है, इनके वर्क भी देखेंगे, बट इंग्लैंड में भी सेम टाइम था। स्टार्टिंग पर हमारी फ्रेंच में जहाँ से वहाँ पहले स्ट्रॉन्ग था ये, सेम टाइम इंग्लैंड में भी था। The Renaissance the first major revival of classicism. तो अब जैसे कि रिनाइसा भी तो उसी समय यही सब तो हुआ था। अब इसको, अब क्लासिसिज्म को रिनाइसा से कनेक्ट कर दो, नो प्रॉब्लम। क्यों? रिनाइसा क्या था? पुनर्जागरण का काल, हर चीज़ में नया इनोवेशन, नवाचार, सब जगह क्रांति हुई थी हर क्षेत्र में, कला साहित्य के क्षेत्र में, ठीक है, हर चीज़ में एक अच्छा उच्चता आई थी, श्रेष्ठता आई थी। तो ठीक है, हमारा जो लिटरेचर है उसको भी इन लोगों ने, हमारे जो नए राइटर्स हैं उन्होंने उसको उच्च किया, फिर ऐसे हम समझ सकते हैं। तो जो मेजर रिवाइवल हुआ था क्लासिसिज्म का, उसमें ये जो हमारे ये कौन है, कॉसिमो डी मेडिसी, ये एक थे इटालियन बैंकर, ठीक है, इटली के एक बैंकर थे। और ये क्या, वैसे तो ये प्रोफेशन हो गया, पर ये जो है आर्ट, लर्निंग्स, इन सब के ये पैट्रॉन थे, संरक्षक थे, ऐसे को ये संरक्षण देते थे। तो इन्होंने क्या किया, इनका नाम आ जाता है Cosimo de Medici, gathered a circle of humanist, इन्होंने बनाया, इकट्ठा किया, and who collected, studied, expounded and imitated the classics. Renaissance का टाइम था तो इन्होंने इन सभी को जो गैदर किया, ह्यूमनिस्ट को, जो ये सब करते थे, study करते थे, एक्सपाउंडेड जो टर्म को एक्सपाउंड करते थे, इमीडिएट क्लासिक्स को, उन सबको इन्होंने पेट मतलब संरक्षण दिया। ये नाम आपका आ जाता है। इटालियन बैंकर थे ये Cosimo de Medici. Origins and features of classicism में हम क्या देख लेंगे कि सेवनटीन सेंचुरी के जो फ्रेंच राइटर्स थे वर द फर्स्ट, ये याद रहना है, were the first to align with classical standard as part of the of an organised literary movement. जैसे कि एक लिटरेरी मूवमेंट चले तो ये जो पहले थे जो इससे अलाइन हुए, क्लासिकल जो स्टैंडर्ड्स थे, जो क्लासिसिज्म के उन्होंने उस कंटेंट को समझा कि हाँ हम इसको यूज़ करें अपने वर्क में, तो ये पहले थे जो इससे अलाइन हुए उसके साथ। Pierre Corneille the father of French classical tragedy, बिल्कुल इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, इनको जो है adapted Euripides in his early play Medea. अब क्वेश्चंस ऐसे ही बनते हैं स्टूडेंट्स कि किन्होंने किसने किसको फॉलो किया और फिर इनका क्या वर्क था और जिसको फॉलो कर रहे हैं उसका क्या वर्क था, उससे भी क्वेश्चन आ जाते हैं। ठीक है, अब ये ऐसे ही क्वेश्चन आ जाए, यूरिपाइड्स कौन है, रोमन है, ग्रीक है, तो ये हमारे ग्रीक हैं। पियरे कॉर्नेल कौन, इंग्लिश के हैं, फ्रेंच के हैं। ये ऐसे ही स्टूडेंट्स क्वेश्चंस हमारे आते हैं। तो ये किस तरह से क्वेश्चंस ओरिजिनेट हो रहे हैं वो बेस हम अभी इस लेसन में देख रहे हैं। तो Pierre Corneille father of French classical tragedy, इन्होंने अडेप्ट किया यूरिपाइड्स को, ठीक है, in his early play Medea. अब मेडी किसका वर्क है, पियरे कॉर्नेल का। इन्होंने इसमें इनके जो क्लासिकल जो टर्म थे उसको इन्होंने इसमें फॉलो किया। नेक्स्ट अगेन नेक्स्ट इन्हीं के बारे में कि जो पियरे कॉर्नेल का जो मास्टरपीस वर्क है that is ले सिड, इन्हीं का ये वर्क है, broke with strict adherence to the three unities. जो थ्री यूनिटीज़ हैं उसको इन्होंने से कनेक्ट होकर लिखा। तो जो थ्री यूनिटीज़ हैं एरिस्टोटल ने अपने पॉलिटिक्स वर्क में बताई हैं, टाइम प्लेस एंड एक्शन, उसकी बात यहाँ चल रही है, उसको इन्होंने उससे कनेक्टेड मिलते हैं हमको, एडहेरेंस मीन्स जुड़े हुए होना। Number eleven, the other French classicist include Jean Racine whose work Andromache. अब जो अदर भी हैं, ठीक है, पियरे कॉर्नेल हमने देख लिया, अब ये एक और है जो जीन रेसिन, इनका जो वर्क है Andromache expounded sorry expanded upon the Trojan war. ये ट्रोजन वॉर के ऊपर इन्होंने यहाँ से कंटेंट लिया था, ये जो है। एंड जीन मॉलियर, ये भी है एक हमारे, who display his mastery of classical comedy in Tartuffe and Le Misanthrope. ये अगेन हमने थ्री हमारे सामने नेम आ गए फ्रेंच राइटर्स के, most important Pierre Corneille, Jean Racine and Jean Moliere. तो जीन मॉलियर ने कहाँ अपने क्लासिकल मास्टरी जो अपनी शो की थी क्लासिकल कॉमेडी की, इनका जो वर्क है टर्टफ एंड ला मिजेंथ्रोप, तो ये वर्क इनके हैं जिसमें उन्होंने क्लासिसिज्म यूज़ किया। अब कौन से वर्क में क्लासिसिज्म की झलक मिलती है, हम कहाँ पाते हैं, इन इन विच वर्ड्स। अब जैसे फोर ऑप्शंस हैं तो इस वे में क्वेश्चंस बनते हैं क्लासिसिज्म के, क्वेश्चंस कैसे भी बन सकते हैं।
नेक्स्ट है literary classicism appeared in dramatic works modelled on Greek masters such as Aeschylus, Sophocles and sought to embody Aristotle's three three unities time place and action. तो अब ये क्या बता रहे हैं कि जो लिटरेरी क्लासिसिज्म है, जो ड्रामेटिक वर्क्स में अपीयर्ड होता है, ये जो क्लासिसिज्म हम देखते हैं तो वो मॉडल्ड होता है, उस, वो बेस होता है ग्रीक मास्टर्स पे, जैसे कि एस्कलस, सोफोकल्स, ठीक है। तो अब यहाँ से हम इसको समझ लेंगे, ये जो राइटर्स थे ग्रीक राइटर्स, ये एस्कलस एंड सोफोकल्स, और इनको और इस साथ ही ड्रामा में क्या चीज़ को फॉलो किया गया, एरिस्टोटल के जो थ्री यूनिटीज़ थे, time, place and action. As it is question बनता है, three unities by whom, Aristotle, and what are the name of these three unities, time, place and action. इनका यूज़ हुआ है ड्रामेटिक वर्क्स में, मॉडल बिल्कुल जो ग्रीक राइटर्स के बेस पे, ठीक है, इनको इनको फिर इनका फॉलो किया गया इनको। Next, literary classicism expanded from from drama into poetry. अब ड्रामेटिक वर्क में यूज़ हो गया, फिर एक्सपेंड होकर ये ड्रामा से पोएट्री में भी आई ये चीज़, इनटू द एनलाइटनमेंट ड्यूरिंग कब, ड्यूरिंग द एनलाइटनमेंट एज. इसको एज ऑफ रीज़न भी कहते हैं। और इसका मीनिंग क्या है, ड्यूरिंग एटीन सेंचुरी से मतलब है कि लेट सेवनटीन सेंचुरी से लेकर एटीन के मिड तक, ठीक है, Augustan age of English literature and when it became known as new classicism. तो वही है, जब एनलाइटनमेंट एज के टाइम जब ड्रामा से पोइट्री में इसका यूज़ होने लगा क्लासिसिज्म का एटीन सेंचुरी के आसपास, तो ये न्यू क्लासिसिज्म भी बन गए और ऑगस्टन एज और इंग्लिश लिटरेचर ये भी उसी में ही हमारा आ जाता है, क्योंकि ऑगस्टन एज में पोप रहे हमारे मेन। ऑगस्टन एज को हम एज ऑफ पोप भी कहते हैं, और पोप के जो वर्क है जिसमें हम क्लासिसिज्म देखते हैं, तो ये सब इसी में आ जाता है हमारा। Next, in the twentieth of century T S Eliot embraced. अब इधर टी एस इलियट ने इस सेंचुरी तक, जैसे बताया ना कि हमारे लिटरेचर को शेप दिया, ट्वेंटी सेंचुरी तक के लिटरेचर को शेप मिला है इस क्लासिसिज्म से, हर जगह इस लिटरेचर में जो यूज़ हुआ है। तो टी एस इलियट ने भी इसको अपनाया लिटरेरी क्लासिसिज्म को अपने ड्रामेटिक वर्क में, फैमिली रीयूनियन में एंड ठीक है, एंड कॉकटेल पार्टी में। तो फैमिली रीयूनियन में क्लासिसिज्म है, ओके, किसको इन्होंने कहाँ से कंटेंट लिया, किसको फॉलो किया, तो वही एस्कलस ऑरेस्टस। तो एस्कलस का वर्क है ये ऑरेस्टस, जिससे प्रेरित हुए इसके सब्जेक्ट मैटर से टी एस इलियट और अपना ये वर्क लिखा। अगेन टी एस इलियट का कॉकटेल पार्टी था, does the same with Euripides Alcestis. तो यूरिपाइड्स का एल्सेस्टिस से प्रभावित हुआ है कॉकटेल पार्टी में। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्टूडेंट्स ये, और इसमें आप इजी भी कंसिडर कर लो कि ये वर्क यूरिपाइड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये एल्सेस्टिस इनका वर्क है। अगेन ऑरेस्टस किसका वर्क है, एस्कलस का। और ये जो एस्कलस है ग्रीक है या रोमन है, तो ये ग्रीक है। यूरिपाइड्स भी अगेन ग्रीक हैं, इनको फॉलो किया, है ना, इन हमारे टी एस इलियट ने अपने फैमिली रीयूनियन कॉकटेल पार्टी में ऐसे। Next question, poetry of the classicist. अब जो पोइट्री के वे में चलिए आ जाते हैं हम, जैसे ड्रामा से आए हैं तो क्या अब जो हमारे डैंटे थे, Italian poet Dante is an outlier. Outlier इनको बोल रहे हैं बाहरी, ठीक है, इस तरह से in the development of literary classicism. क्यों ये थे, इसमें इनका जो था, इनका role as is epic poem the Divine Comedy in his three part work. Dante consciously drew inspiration from classical epic poetry, especially the Aeneid. इन्होंने एनीड जो वर्क है उससे ये स्पेशली प्रभावित हुए थे, डिवाइन कॉमेडी जो उन्होंने अपना लिखा था। English poet Alexander Pope, Alexander Pope का क्या था, classical technique during the Augustan age. इन्होंने अडॉप्टेड की थी क्लासिकल टेक्निक को अगस्टन एज के time. A period of English art and that celebrate ancient Rome. Augustan age क्या था, एक इंग्लिश आर्ट का पीरियड जो कि एंशिएंट रोम को सेलिब्रेट जिन्होंने किया, मतलब एंशिएंट रोम को इन्होंने खूब अच्छे से अपने यूज़ किया, उनके वर्क्स को, उनके थॉट्स को। And Pope's Dunciad and Rape of the Lock use the format of epic poetry. जैसे कि हम कहते हैं रेप ऑफ द लॉक को मॉक एपिक कहा जाता है, तो इन्होंने वही मॉ एपिक फॉर्मेट का जो, हाँ, पोइट्री का जो फॉर्मेट यूज़ किया है। And yet parody the tone and are known as mock heroics. तो जो टोन की इनकी जो पैरोडी है, पैरोडी मीन्स क्या होता है, नकल करना, ठीक है, टोन, ये सब इनकी मॉक हीरोइक्स में कहे जाते हैं। तो ये Dunciad and Rape of the Lock भी सेम हमारा क्लासिसिज्म से इस तरह से प्रभावित है, हम जान सकते हैं। अगेन देखिए, आ, ये एक अमेरिकन में भी अगर किसने किया है तो वो नाम भी आ गया, जैसे कि अब डैंटे का हमने देख लिया इटालियन, टी एस इलियट का भी देख लिया, फ्रेंच राइटर्स हमने इंपॉर्टेंट देख लिए। अब यह अमेरिकन पोइट है रॉबिन्सन जेफर्स, ट्वेंटी सेंचुरी के, updated Euripides Medea and combine the technique of classical tragedy and epic poetry in works like Cawdor. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। ये क्वेश्चंस, ये पॉइंट आपका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि यूरीपाइड्स का जो वर्क है उसे किसने, अ, अपडेट किया था, ठीक है, तो रॉबिन्सन जेफर्स, यहाँ आप देख लेंगे अमेरिकन पोइट रहे ये। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है लिटरेरी, जो पॉइंट है हमारा लिटरेरी क्लासिज्म, अब नॉवेल में कैसे हमको मिलेगा, तो सैमुअल रिचर्डसन का जो नॉवेल है पामेला, इसमें देखिए क्या लिखा, serve an extended serves as an extended lesson of the value of middle class morality and, uh, pers-, per-, presuppose the involvement of God in personal affair.
बता रहे हैं कि गॉड का इन्वॉल्वमेंट पर्सनल अफेयर्स में। और ये जो हमारे, ये जो ग्रीक रोमन्स राइटर हुए, ये बिल्कुल गॉड इंटरवेंशन में, डिवाइन इंटरवेंशन में बिलीव करते हैं। तो वो चीज़ इन्होंने अपने इस नॉवल में शो की है। And novel such as Robinson Crusoe, Gulliver's Travel and Don Quixote. तो centers on a journey, center on the hero's journey as modelled in work of work by Homer and Virgil. तो अब देखिए ये नॉवेल्स हैं, इनमें केवल नॉवेल्स के नेम लिखे हैं, इसमें ये नहीं लिखा है इनके राइटर। तो राइटर्स हम देख लेंगे, जो हमारे रॉबिन्सन क्रूजो है ये डैनियल डेफो का है, Gulliver's Travel Jonathan Swift and Don Quixote Miguel de Cervantes का है। स्टूडेंट्स तो ये इंपॉर्टेंट है कि, कि किस तरह से कहाँ कहाँ क्लासिसिज्म को कितना हमने कैसे इनका यूज़ हुआ है और अगर है कहाँ, क्योंकि अगर क्लासिसिज्म से क्वेश्चंस कैसे बन रहे हैं, किन्होंने यूज़ किया और किन को फॉलो किया, ठीक है। जिन जिन राइटर्स ने क्लासिसिज्म को यूज़ किया है, क्लासिसिज्म के जो राइटर्स कहलाते हैं, तो उन्होंने किस क्लासिक को चीज़ को एडॉप्ट किया है, ठीक है। जैसे यहाँ बता रहे हैं कि पर्सनल गॉड को पर्सनल अफेयर, गॉड का इन्वॉल्वमेंट है पर्सनल अफेयर में, ठीक है, इस तरह से। तो और यहाँ इन्होंने क्या किया, इन इन नॉवेल्स में क्या किया गया है, सेंटर किया है इन्होंने हीरो की जर्नी को as models in in works, जैसे कि होमर एंड वर्जिल के वर्क में है कि हीरो की जो मेन जर्नी उसको इन्होंने ज़्यादा रूप दिखाया है, तो वही चीज़ इन नॉवेल्स में शो की गई है। William Shakespeare, Shakespeare's King Lear is considered a classic of English literature. अब हम शेक्सपियर को कैसे नहीं इसमें देखेंगे, तो बिल्कुल उनका किंग लियर है वो भी क्लासिक कहलाता है इंग्लिश लिटरेचर में। और those Shakespeare's play that seems to display the unities such as the Tempest probably indicate a familiarity with actual models from classical antiquity. तो हमें टेम्पेस्ट में भी देखने को मिलती है ये classical antiquity. Then again Ben Jonson जो है हमारे, जो शेक्सपियर के कंटेम्पोरेरी हैं, वो अपने सटायरिकल प्ले के लिए जाने जाते हैं, particularly Volpone, Alchemist and Bartholomew Fair, which are considered his best and lyric his lyric poem. तो ये इन इसमें हमको क्लासिसिज्म इनका मिलता है। William Wycherley, an English dramatist of Restoration period, best known for the play the country wife, sorry the Country Wife and the Plain Dealer. William Wycherley के जो ये वर्क हो गए दोनों। अगेन नेक्स्ट हम देखेंगे, नेक्स्ट पॉइंट हमारा Edmund Spenser, best known for the Faerie Queene, an epic poem and fantastical allegory celebrating the Tudor dynasty and Elizabeth. तो इनका जो वर्क है स्पेंसर का फेरी क्वीन एक एपिक पोएम है, इसमें क्या ये यूज़ करा है इन्होंने किसको? तो ट्यूडर डायनेस्टी और एलिजाबेथ फर्स्ट क्लासिज्म वे में हमें इस चीज़ की झलक मिलती है। स्कारलेट लेटर अमेरिकन लिटरेचर में जो फेमस वर्क है, ठीक है, ये भी हमको इससे प्रभावित मिलता है। बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चंस बनेंगे। They were guided by the poetics of Aristotle. अब जितने भी राइटर्स जिन्होंने अभी ये हमने देखा, ये सब क्या है, ये गाइडेड किस से थे? तो अरस्तु का जो पोइटिक्स है वो वर्क है, एंड the poetic art या पोइटिक आर्क भी इसको कहते हैं, हॉरेक्स, हॉरेक का, and on the sublime of Longinus इनका ये वर्क है। ये सब ये गाइड थे, ये सारे राइटर्स क्लासिसिज्म के तहत जो थे इनसे गाइड थे, इन वर्क से, इन राइटर्स से, reproducing the Greek Roman forms. और इन्होंने रिप्रोड्यूस किया ग्रीक रोमन फॉर्म्स को, जैसे कि epic, eclogue, elegy, ode, satire, tragedy, comedy, जितनी भी लिटरेरी फॉर्म्स हैं पोएट्री की, ये ग्रीक और रोमन फॉर्म्स थी, इन्होंने इसको रिप्रोड्यूस किया, ठीक है, जो राइटर्स बाद में आए, और जिसमें से एक्लॉग स्टूडेंट्स एक तरह का शॉर्ट पेस्टोरल पोएम होती है। नंबर नेक्स्ट हमारा क्या है, this arose the rediscovery of poetics of Aristotle's. ये चीज़ उठी कैसे, आगे कैसे बढ़ी कि जो नए राइटर्स थे उन्होंने Rome and Greek, Roman Greek को फॉलो किया, उनके चीज़ों को। तो ये ऐसे हुआ था कि जब रीडिस्कवरी हुई, अरस्तु का जो वर्क था पोएटिक्स, उसको खोजा गया, ठीक है, by Giorgio Valla, Francesco Robertello and Ludovico Castelvetro and other Italian humanist in sixteen century. तो उसके बाद उसको जब देखा गया, पढ़ा गया और उसको फिर प्रभावित होकर उसको लिखा गया उससे। The seventeen century French writers were the first to align themselves with classical standard standards as part of an organised literary movement. तो जब जैसा कि जब वो सिक्सटीन सेंचुरी के टाइम इसको रीडिस्कवर किया गया अरस्तु के पोएटिक्स को, एंड तो उस समय जब सेवनटीन सेंचुरी के फ्रेंच राइटर थे वो फर्स्ट थे जो अलाइन जिन्होंने किया खुद को इस क्लासिकल स्टैंडर्ड से, ठीक है, as a part of an literary organised literary movement. Later literary classicism expanded from drama to poetry. जैसे कि ड्रामा से ही शुरू होकर पोएट्री में पहुंचा, कब? एनलाइटनमेंट एज के time, and to prose during the Augustan Augustus age of eighteen century English literature. From about seventeen to seventeen fifty. बिल्कुल स्टूडेंट्स, बात ये होती है कि जैसे आप क्लासिसिज्म को देखते हैं तो आपको अरस्तु के क्वेश्चन मिल जाएंगे, ये, ये, हमारे जो यूरिपाइड्स के लॉन्जाइनस, होरेक, इलियाड, ये सब जो होमर के वर्क हैं, डांटे, पोप, तो आप फिर जैसे कि आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो उस वे में ये लेसन तैयार किया गया कि ये क्यों इन सबको हम इसमें आ जाएंगे और बिल्कुल से आप इसको ये नहीं कह सकते कि ये क्या है, आउट ऑफ सिलेबस है या what is this. तो इस वे में हम देख रहे हैं आज जब हमारे पॉइंट है। तो अब जो 1700 टू 1750 का जो टाइम था, the movement gained popularity अब ये जो मूवमेंट है, ये जो हमारा क्लासिसिज्म है, ये पॉपुलर हुआ इंग्लैंड में। For example the English man जो थे हमारे Alexander Pope translated the ancient works of Homer. इन्होंने होमर का वर्क को ट्रांसलेट किया and later emulated that style in his own poetry, और बाद में फिर उन्हीं के स्टाइल को, इस स्टाइल को अपने ही पोइट्री में भी यूज़ किया था। तो एंड ट्रेडिशनलिज्म और इन सब जो भी राइटर्स जिन्होंने क्लासिसिज्म के तहत जो राइटर्स थे, इनके, इनके क्या था, इनके अंदर रिस्पेक्ट था क्लासिकल ऑथर्स के लिए। The author of literary classicism exhibited strong traditionalism, और ये जो जितने भी थे ये सब एग्जिबिट क्या करते थे, ट्रेडिशनलिज्म को बहुत ज़्यादा फॉलो करते थे, उसको बिल्कुल और शो भी करते थे, एग्जिबिट भी करते थे, इमिटेशंस करते थे क्लासिकल ऑथर्स को, इन्होंने इमिटेट किया है अपने वर्क में। द मेन असम्पशन वॉज, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इस जो असम्पशन था, जो बात मान ली गई थी कि ancient authors had already reached perfection. जब इनका कंटेंट देखा गया तो ये पाया कि ये तो खुद ही परफेक्शन को पहले ही एंशिएंट ऑथर हैं, परफेक्शन पा गए हैं। सो द बेसिक टास्क क्या था of the modern author was to imitate them. The imitations of nature, उनके नेचर की, and the imitations of the ancients were the same. ठीक है, इस तरह से। And among them they took into account Aristotle's insistence of moral courage, the Greek playwrights use of divine intervention. ठीक है, ग्रीक प्ले राइट्स जो यूज़ करते थे, डिवाइन इंटरवेंशन का यूज़ करते थे, and the focus of epic poetry on the hero's journey, ये सब जो, कुछ जो है मॉडर्न ऑथर्स ने इनको फॉलो किया। डिवाइन इंटरवेंशन मीन्स आपकी लाइफ में अगर कुछ अच्छा हो रहा है तो ये गॉड की कृपा है, और नहीं है तो वो गॉड की दखल अंदाजी है, या आपकी लाइफ कैसे है चलना चाहिए तो इसमें, अ, उनका चल रहा है पूरा इंटरवेंशन, इस फी-, इस चीज़ को वो शो करते थे। Number 33, Pierre Corneille was considered the father of classical French tragedy and उनका masterpiece Alcide broke with strict adherence to the three Aristotle Aristotelian units. Nevertheless, he developed a dramatic form that lived up to the standards of both classical tragedy and comedy. तो इनका नाम बार-बार आ रहा है, पियरे कॉर्नाइल फ्रेंच है, ये फ्रेंच ट्रेजेडी के फादर कहलाते हैं। इनका वर्क अरस्तु के थ्री यूनिटीज़ को इन्होंने यूज़ किया है। और ये कुछ अदर वर्क्स हैं इंपॉर्टेंट जो इन्हीं के ही हैं, मेलिटा, सिटेंड्रो, the, the persecuted innocence ज़्यादा डीप है तो इनके अगर नाम आते हैं, the palace gallery, the next one, the royal square, देख सकते हैं आप कौन सी सेंचुरी के ये चल रहा है, मीडिया, ये सब इन्हीं के वर्क हैं। फिर ये नेक्स्ट आ जाते हैं जेन रसाइन, फ्रेंच प्ले राइट थे और ये जो इनका प्ले था एंड्रोमैक के लिए ज़्यादा फेमस थे ये, जिसमें इन्होंने ट्रोजन वार का कॉन्सेप्ट बात की है, ठीक है, और इसको प्रेजेंट किया था सक्सेसफुली लुइस फोर्टीन के कोर्ट में।
And Moliere again Jean Moliere जिनका नाम आ जाता है, ये भी अगेन रिनाउंड फ्रेंच प्ले राइट हैं, पोइट हैं, एक्टर हैं। इनका वर्क है टार्टफ एंड द मिजेंथ्रोफ, इसमें इन्होंने class mastery of classical comedy को इन्होंने आ, किया है डिमॉन्स्ट्रेट। तो हमें क्लासिकल कॉमेडी, ये कॉमेडी याद रखना है क्योंकि ऊपर जो पियरे कॉर्नियल है वो ट्रेजेडी में आते हैं, जीन मॉलियर जो हमारे कॉमेडी में आ जाते हैं। इनके वर्क टार्टफ, ली मिजेंथ्रोफ, ठीक है, ऐसे आपको बिल्कुल से याद रखना है। डैंटे जो हमारे इटालियन पोइट डैंटे हैं, ये भी हमने कंटेंट इनका देखा, ठीक है, कि इन्होंने वर्जिल का जो एनीड है उससे इंस्पायर हुए, उसको भी आ, उन्होंने उसको फॉलो करके लिखे अपने वर्क, क्लासिसिज्म की झलक शो की है, डिवाइन कॉमेडी जो उनका वर्क है। अलेक्जेंडर पोप का जो वर्क है Dunciad, the Rape of the Lock, इस तरह से। और इन्होंने एपिक पोएट्री के फॉर्मेट को भी यूज़ किया अपने वर्क में, मॉक एपिक। एंड अब ये जो कंटेंट है स्टूडेंट्स हमारा, जो ये तो राइटर्स अभी हमने ऊपर देखे किन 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 ने स्पेशली, ऐसे तो बहुत कंटेंट है पर यहाँ फ्रेंच के तीन देख लिए, T S Eliot, Dante, Pope, इन्होंने स्पेशली कहाँ कहाँ फॉलो किया क्लासिसिज्म में तहत ये राइटर्स आ जाते हैं। अब रोमन जो लिटरेचर है जिनको फॉलो किया जाता था, अब ये सिर्फ आपको नाम से आप अवेयर रहेंगे कि ये जो नाम और ये रोमन है या ग्रीक है, बस इतना आप इसको फोकस रखिएगा। तो कैटलस, वर्जिल, होरेक, ओविड, ये सब, ठीक है, ये रोमन में आ जाते हैं आपके। देखिए Seneca the Younger, Lucan, Juvenal, Pliny the Younger, ये सब आपके रोमन में आ जाते हैं। बाकी इनके टाइमिंग लिखी है कितने ये पुराने रहे। और फिर अगेन सेम ग्रीक लिटरेचर, जैसे कि ये स्टार्टिंग में बताया ना, writers who follow Roman and Greek, तो रोमन देख लिया, अब ग्रीक भी देख लेते हैं हमारे होमर, ठीक है, होमर का इलियाड, ओडिसी। अब इलियाड किसका है, होमर का, ये क्वेश्चन आ जाए तो फिर आप कहेंगे अब ये तो कहाँ से हमारे सिलेबस में नहीं था जी, ये क्लासिसिज्म के तहत क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ओडिसी, सोफोकल्स का ट्रेजिडियन, अब सोफोकल्स का ये वर्क नहीं है, सोफोकल्स कौन थे, तो ये एक ट्रेजिडी वर्क ज़्यादा लिखते थे, ट्रेजिडियन इस तरह से आप समझ लें कि ये ग्रीक में आ जाते हैं हमारे। हेरोडोटस, हेरोडोटस है, अब इनका जो वर्क था the Histories which means inquiries in Greek, this book is also considered the first work of history in western literature, history की पहली, हेरोडोटस फादर ऑफ हिस्ट्री ऐसे इनका नाम सुना है, लेकिन हाँ ये ग्रीक थे, उस समय के थे। द हिस्ट्रीज इनका वर्क है, नाम से हमें अवेयर होना चाहिए। यूरिपाइड्स, इनका जो मेन वर्क है Alcestis, Medea and the Bacchus, ये यूरिपाइड्स का वर्क है, मोस्ट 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 फेमस है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ग्रीक राइटर है। क्लासिसिज्म में इनसे क्वेश्चन बहुत बनता है। हिपोक्रेट्स वॉज अ फिजिशियन, अब ये हम क्यों बता रहे हैं, बस जस्ट एज अ नेम से आप अवेयर रह जाएं, बस वो इतना ही पूछ लेंगे ये कौन से उसमें थे, रोमन या ग्रीक में, ठीक है। ये जो थे दो फिजिशियंस थे, ओके, फादर ऑफ मेडिसिन कहलाते। इनका जो फेमस वर्क है हिप्पोक्रेटिन ओथ, डॉक्टर लाइन के उसमें है ये। एंड एरिस्टोफेंस प्ले राइट है, who wrote comedies. Plato, अब जो ये कॉमेडीज़ लिखते थे, जो हमारे एरिस्टोफेंस हैं, ये भी आप याद रख लें। तो अब इसने प्लेटो ने इनके लिए क्या कहा था, out of his play point किया था इनके प्ले को, the cloud as a contributing factor to the trial and execution of Socrates. Other notable plays from his hands are the Wasp and Lysistrata. ये वर्क्स हैं the Wasp and Lysistrata by Aristophanes के द्वारा लिखे हुए। ये सब ग्रीक हैं आपके। फिर ये हमारे मोस्ट मोस्ट कॉमन आ गए प्लेटो, ठीक है, सोक्रेटिस के स्टूडेंट थे ये। And most famous being the Republican Symposium जो इनका वर्क रहेगा। अरस्तु, एरिस्टोटल जो थे was the student of Plato and the first criticising him. Aristotle is the last and the Greek philosopher. अरस्तु के तो क्वेश्चन कितने ही बनेंगे स्टूडेंट, यहाँ बस जस्ट कि अरस्तु ग्रीक राइटर्स में आते हैं, प्ले राइट है, वहाँ इस वे में मैं इनको बता रही हूँ आपको। And Aristotle was also the tutor of Alexander Great, Alexander के ये ट्यूटर थे। इनका बहुत क्वेश्चन बनता है सोक्रेटिस एंड प्लेटो एंड अरस्तु कि कौन किसका गुरु, कौन किसका शिष्य। तो प्लेटो जो थे सोक्रेटिस के शिष्य थे और अरस्तु जो थे वो प्लेटो के शिष्य थे। स्पा से आप इस, इसको मैं पहले भी बता चुकी हूँ, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं, स्पा करके जो मैंने ट्रिक बताई थी, ऐसे आप याद कर सकते हैं, ठीक है। फिर जो अरस्तु है ना लास्ट में, इनके शिष्य सिकंदर महान भी रहे, Alexander the Great. Then Euclid, Euclid जो थे वो मैथमेटिशियन थे। ऐसे ही क्वेश्चन बनेगा भाई कि अभी एक जो फिजिशियन आए ऊपर, यूक्लिड ये मैथमेटिशियन है, तो डॉक्टरी लाइन के भी हमने नेम जस्ट देखे हैं और वो हेरोडोटस है, वो हिस्ट्री लाइन के हो गए। The father of geometry, his main works is the Elements which is still used as text in mathematics. तो एलिमेंट्स किसका है, यूक्लिड का है, वर्क है भाई, किताब के रूप में है, तो हम इसको आ सकता है question. Archimedes mathematician, mathematician, engineer, inventor, physicist, astronaut. इनका जो इन्वेंशन है आर्किमिडीज स्क्रू आज भी यूज़ होता है। इस तरह से स्टूडेंट्स, तो हमारे टोटल फोर्टी पॉइंट्स हो गए और बहुत शॉर्ट में बहुत ही ये टॉपिक जो है ना क्लासिसिज्म इज़ वेरी मतलब बहुत ही बिग टॉपिक है और एक्सपेंड है इसको, इसके लिए टेन वीडियोस बन जाएँ या आप जिसका भी कंटेंट देखेंगे आपको यही आपको मतलब कम पड़ेगा वो। और मेन तो यही बताते हैं कि जो रोमन और ग्रीक है उनको फॉलो किया गया जब बाद के समय में इंग्लिश लिटरेचर में, फ्रेंच में, फ्रेंच से शुरुआत फ्रेंच ने किया था रेनेसां के टाइम, एनलाइटमेंट के टाइम, तो फिर वो क्लासिसिज्म के तहत आ जाता है। ये एक मूवमेंट भी, मूवमेंट के वे में भी कह लो क्लासिसिज्म मूवमेंट ही कि हाँ वो जो एक मूवमेंट आया था जब ये सबको फॉलो किया गया एकदम सबने इनकी वैल्यू समझी। तो इस कड़ी में हमने ये भी देखा कि कौन थे जिन्होंने फॉलो किया, उनके वर्क्स कुछ इंपॉर्टेंट किनको फॉलो किया, और वो जो लास्ट में जिन्होंने टेन रोमन और टेन या समथिंग और कुछ ग्रीक और रोमन इंपॉर्टेंट नेम बताए हैं वो प्लीज़ अच्छे से देखिए। एस्किलस, सोफोकल्स, यूरिपाइड्स रोमन में जो और अदर नेम ऐसे स्टूडेंट्स। तो आज के इस लेसन में इतने ही, ठीक है, और पॉइंट जो कि आपके लिए I hope ये लेसन हेल्पफुल रहे। Thank you so much for watching this lesson students. खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए। जय हिंद।